जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने YouTube channel Udan Parivar Chanakya classes में। जैसे कि हम डेली एक मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक कवर कर रहे हैं। आज का टॉपिक हमारा भारत में राष्ट्रीय आय की माप, उसकी विधियां, वैश्विक स्तर पर पहली बार किसने की, भारतीय स्तर पर किसने की, राष्ट्रीय आय का जनक, नेशनल इनकम का जनक, और वैज्ञानिक जो राष्ट्रीय आय है, वैज्ञानिक इनकम थी, उसका जनक कौन होता है, राष्ट्रीय सांख्यिकी का शिल्पकार किसे कहा जाता है, भारतीय राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान कैसे NSO बना, नेशनल स्टैटिक ऑर्गेनाइजेशन बना, वर्तमान में राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है, पहले कौन करता था, अब कौन करता है, उसका आधार क्या है, किस आधार पर गणना की जाती है, भारतीय सांख्यिकी प्रणाली सिस्टम क्या है, और राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग, इसकी समिति, वर्ष और संरचना क्या है, राष्ट्रीय गणना सेंसस कौन करता है, CSO NSO, NSO कब बना, पलायनका सिद्धांत या धन निकासन का सिद्धांत, ड्रेन ऑफ वेल्थ जो दादा भाई नौरोजी द्वारा दिया गया था। इन सब ओवरऑल क्वेश्चन जितने भी यहाँ से बनते हैं उन सबको डिस्कस करने वाले, तो वीडियो में लास्ट तक अंत तक बने रहे। I hope आपको बहुत बेटर चीजें यहाँ से आज मिलने वाली हैं। ठीक है, लास्ट लेक्चर में राष्ट्रीय आय कैसे निकाली जाती है, इसके फॉर्मूले कैसे निकाले जाते हैं, उसका फंडा आपको लास्ट वीडियो में बता देता है। यदि वो नहीं देखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, पहले आप उसे देख लेंगे, कवर कर लेंगे, ताकि दिमाग में सेटअप सेट हो जाए एक। ठीक, अब राष्ट्रीय आय से थोड़ा सा प्रति व्यक्ति आय बता देता हूँ। प्रति व्यक्ति आय पर कैपिटल ऑफ इनकम कैसे निकाली जाती है। यदि हमें अपने घर की प्रति व्यक्ति आय निकालनी है, पता लगा हमारे घर में पूरे महीने में 10,000 रुपए कमाए जा रहे हैं, ठीक है। अब उसमें जितने सदस्य हैं घर के, 5 सदस्य, 5 से डिवाइड कर दो तो प्रत्येक के हिस्से में कितना है, 2-2 हजार रुपए। तो इसका मतलब प्रति व्यक्ति आय कितनी होगी घर की, 2,000 रुपए। ये तो घर के मैटर में है। अब भारत भी एक परिवार है, पूरा बड़ी परिवार की तरह देखो। यदि भारत की कुल आय कितनी, कुल आय को बोलते हैं राष्ट्रीय आय। यदि उस कुल राष्ट्रीय आय को भारत की कुल जनसंख्या से, यानी कि उसके परिवार में कितने लोग हैं, उस कुल जनसंख्या से यदि भाग दे दिया जाए तो प्रति व्यक्ति आय निकल कर आ जाती है। इसका कॉन्सेप्ट अभी हम आगे समझेंगे क्योंकि इसमें यूज होने वाला है। अब बात करते हैं वैश्विक स्तर पर पहली बार राष्ट्रीय आय की गणना किसने की। देखो, राष्ट्रीय आय काउंट होगी, जब राष्ट्रीय आय निकल जाएगी तभी तो प्रति व्यक्ति आय निकलेगी। इसलिए हम पहले वैश्विक यानी कि वर्ल्ड लेवल पर देखते हैं पहली बार राष्ट्रीय आय की गणना करने का काम किसने किया था। तो ये पहली बार जो गणना थी वो गणना करने वाला देश तो था आपका यूनाइटेड किंगडम, उत्तराखंड नहीं है, यूनाइटेड किंगडम था। और गणना करने वाला व्यक्ति कौन था, उसका नाम था विलियम पीटी। विलियम पीटी ये पिटा हुआ आदमी था सबसे पहले जिसने राष्ट्रीय गणना का काम किया। राष्ट्रीय गणना का काम किसने किया, विलियम पीटी ने। कहाँ का था, यूनाइटेड किंगडम का। कब की, 1665 ईस्वी में। कब की, 1665 ईस्वी में राष्ट्रीय आय की गणना का काम किसने किया, विलियम पीटी ने। 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है जैसे, तो उसी के दौरान जब ईस्ट इंडिया कंपनी पैसा धड़ाधड़ भेज रही थी तो आय को काउंट करने का काम उसके बाद 65 साल बाद विलियम पीटी ने किया था। कब, वैश्विक स्तर पर। अब भारतीय स्तर की बात करते हैं। भारत में राष्ट्रीय आय की जो जनगणना थी माप करने वाला, भारत में राष्ट्रीय आय की माप करने वाला पहला व्यक्ति कौन था, इतना बड़ा काम तो कोई दादा लोग ही कर सकते हैं। भारत में काम कर रहा है और भारत की राष्ट्रीय आय देख रहा है तो दादा बड़े लोग चाहिए। तो इनको, इसको राष्ट्रीय आय को, राष्ट्रीय आय की माप को भारतीय स्तर पर पहली बार किसने मापा? वो थे दादा भाई। कौन थे? दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी के द्वारा पहली बार राष्ट्रीय आय की माप की गई भारत में। कब की गई? इनके द्वारा यह माप 1976 में की गई। लेकिन इनके द्वारा जो आधार वर्ष था, जिस वर्ष के इन्होंने आंकड़े इकट्ठा किए थे, वो साल था 1967 से 68 का। यानी कि इस एरिए के, इस वर्ष के दौरान जितने डाटा प्राप्त हुआ उसके आधार पर इन्होंने अपनी रिपोर्ट 1976 में दी। यानी कि जनगणना सॉरी इसकी माप फाइनली, राष्ट्रीय की माप फाइनली 1976 में की। किसने की? दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी को ही the great old man भी कहा जाता है। The great old man किसे कहा जाता है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। The great old man Dadabhai Naoroji को पहली बार 1976 में इन्होंने राष्ट्रीय आय की माप की। आधार वर्ष 1967 से 68 था, इसलिए इनको भारत में भारतीय राष्ट्रीय आय का जनक कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन आपका कवर हो गया कि भारतीय राष्ट्रीय आय का जनक किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। ठीक है, यहाँ तक दादा भाई नौरोजी को। अब दादा भाई नौरोजी ने एक सिद्धांत दिया जिसको मैंने अभी बताया था, यहाँ लिखा हुआ था। दादा भाई नौरोजी ने कौन सा सिद्धांत दिया? पलायन का सिद्धांत। ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है। पलायन का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? दादा भाई नौरोजी के द्वारा। इसे ही दूसरा नाम है धन निष्कासन का सिद्धांत। धन निष्कासन का सिद्धांत इंग्लिश में बोलते हैं drain of wealth. Drain of wealth. यानी कि दादा भाई नौरोजी ने जब ये जनगणना, ये राष्ट्रीय आय की पूरी गणना कर ली, तब उन्होंने देखा कि अंग्रेज जो है भारत से पैसा लगातार किसी न किसी रूप में ले जा रहे हैं, सोना चांदी के रूप में, किसी न किसी रूप में भारत से सारा पैसा ड्रेन कर रहे हैं, खींच रहे हैं, निष्कासन कर रहे हैं। इसलिए उन्होंने सिद्धांत दे दिया हो कि धन निष्कासन का सिद्धांत किसने बताया? दादा भाई नौरोजी ने, कि अंग्रेजों द्वारा भारत से लगातार पैसा खींचा जा रहा है, जिसका भारत की अर्थव्यवस्था पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ रहा है। तो सिद्धांत किसने दिया था? दादा भाई नौरोजी ने, ड्रेन ऑफ वेल्थ। तो इस सिद्धांत को इन्होंने किसी न किसी पुस्तक में भी रखा होगा। उस पुस्तक का नाम था poverty and un British rule in India. तो पुस्तक भी ध्यान रखेंगे, poverty and in un British rule in India किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है? दादा भाई नौरोजी के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। और इसी पुस्तक में पलायन का सिद्धांत या धन निष्कासन का सिद्धांत इन्होंने दिया था। तो दादा भाई नौरोजी से रिलेटेड आपको सारे फैक्ट्स याद होने चाहिए। अब दादा भाई नौरोजी ने जो ये राष्ट्रीय आय की गणना की, माप की, ये मेजरमेंट उन्होंने कृषि से रिलेटेड ज्यादा क्षेत्रों पर बल दिया, जिसे हम एक वैज्ञानिक माप नहीं कहते। तो इसीलिए आगे चलकर कुछ अन्य माप करने वाले व्यक्ति आए, जिसे हम पढ़ेंगे वैज्ञानिक राष्ट्रीय आय का जनक। तो वैज्ञानिक आधार पर भारत की राष्ट्रीय आय की वैज्ञानिक आधार पर गणना करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? वो पहले व्यक्ति कौन थे? वो पहले व्यक्ति थे VKRV Rao. ठीक है, VKRV Rao नाम बहुत बड़ा है लेकिन वैज्ञानिक थे। राव से ध्यान रख लेंगे, VKRV Rao वैज्ञानिक थे जिन्होंने पहली बार वैज्ञानिक आधार पर 1931 में भारत की राष्ट्रीय आय की माप की या राष्ट्रीय आय की गणना की। कौन थे पहले व्यक्ति? VKV Rao. इसलिए वैज्ञानिक राष्ट्रीय आय का जनक किसे बोला जाता है? VKV Rao को। और भारतीय राष्ट्रीय आय का जनक दादा भाई नौरोजी को। वैज्ञानिक राष्ट्रीय आय का जनक VKRV Rao को, जिन्होंने 1931 में वैज्ञानिक आधार पर भारत की राष्ट्रीय आय की गणना की थी। तो राष्ट्रीय सांख्यिकी का शिल्पकार किसे कहा जाता है? अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन हम फैक्ट्स को कवर करेंगे। 1947 में जब भारत आजाद हो जाता है, उसके बाद 1949 में भारत सरकार द्वारा एक समिति जिसे बोला गया राष्ट्रीय आय समिति, राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया और इसके अध्यक्ष बनाए गए थे PC Mahalanobis. PC Mahalanobis वही है जिन्होंने द्वितीय पंचवर्षीय योजना का मॉडल दिया था। PC Mahalanobis अध्यक्ष बनाए गए। इसकी अध्यक्षता में राष्ट्रीय समिति का गठन किसने किया? भारत सरकार ने। तो इनके द्वारा जो एक अनुशंसा प्रस्ताव रखा गया, उस प्रस्ताव के तहत 1949 में राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय है ना, भारतीय, भारत था ना पहले, भारतीय चलता था पहले, भारतीय राष्ट्रीय सांख्यिकी संगठन, भारतीय राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान, संगठन संस्थान, इसकी स्थापना की गई। किसकी? भारतीय राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना कब की गई? 1949 में। और 1951 में आते आते 1951 में आता है, इसके नाम से भारतीय हटा दिया, केवल क्या रह गया, राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान। राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना पूछे तो 1951, इसको national statistics organisation NSO, national statistics organisation NSO की स्थापना कब होती है, 1951 में। और इसी के बाद 3 मई 1951 में, 3 मई 1951 में इस NSO को बदल के बना दिया गया CSO, central यानी कि केंद्रीय स्टैटिस्टिक्स ऑफिस यानी कि कार्यालय, कार्यालय। ठीक है, यहां तक चीजें कवर होगी। सी का मतलब सेंट्रल यानी कि केंद्रीय, और स्टैटिस्टिक्स का मतलब सांख्यिकी, ठीक, सांख्यिकी, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय CSO की स्थापना कब होती है, 3 मई 1951, जो आगे चलकर फिर किसमें बदल जाएगा, NSO में, लेकिन इसकी फुल फॉर्म इससे अलग हो जाएगी। यहाँ क्या है, नेशनल सांख्यिकी संस्थान, इसका नाम आगे कैसे चेंज होता है वो भी आपको बताते हैं। तो अब आपको एक चीज समझ में आई, यह सारे का सारा सांख्यिकी का फंडा कहाँ से स्टार्ट हुआ, किसके अध्यक्षता में, पीसी महालनोबिस वाली अध्यक्षता में। तो इसलिए पीसी महालनोबिस को राष्ट्रीय सांख्यिकी का शिल्पकार कहा जाता है। राष्ट्रीय सांख्यिकी का शिल्पकार किसे बोला जाता है, पीसी महालनोबिस को। तो भारतीय राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान आपने देख लिया, भारतीय राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान 1949 में, इसके द्वारा नाम परिवर्तन 1951 में, भारतीय हट गया, राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान रह गया, और 3 मई 1951 को CSO केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय में बदल गया। आगे चलकर फिर NSO में बदलेगा, उसके प्रोसेस को भी देखते हैं। ठीक है, अब अक्सर क्वेश्चन में पूछा जाता है भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है, तो ऑप्शन में CSO देता है, लेकिन ये CSO पहले पहले गणना करता था, अब कौन करता है, अब की गणना देखिए कौन करेगा। तो जो भारत सरकार है उसने वर्ष 2019 में CSO plus NSSO central statistics office plus national sample survey office, दोनों के दोनों का मतलब ऑफिस से है, इन दोनों ऑफिस को मिलाकर यानी कि इनका विलयीकरण कर दिया और केवल एक बना दिया NSO। NSO किसके तहत बनाया, तो तहत किसके तहत बनाया, किसके तहत बनाया ये, MOS MoSPI के तहत इन्होंने एक मंत्रालय बनाया, उस मंत्रालय के तहत CSO और NSO दोनों का विलयीकरण करके फाइनल क्या बना दिया, NSO। अब वर्तमान में जो राष्ट्रीय आय की गणना करता है वो राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है, NSO। Most important है, क्वेश्चन काफी बार पूछा जा चुका है। वर्तमान में राष्ट्रीय आय की गणना CSO नहीं करता, कौन करता है, NSO, national statistics office. इसका मतलब क्या है, ऑफिस से है, कार्यालय से है। अब MoSPI क्या होता है, ministry of statistics, ministry of Statistics Programme, Ministry of Statistics and Programme Implementation, यानी कि जो आपका मंत्रालय है ये वाला MoSPI का, उसके तहत CSO और NSSO का विलय करके क्या बना दिया गया, NSO बना दिया गया, जो वर्तमान में क्या कर रहा है, राष्ट्रीय आय की गणना करता है। हम कह सकते हैं NSO किसके अधीन कार्य करता है, तो MoSPI के अंतर्गत कार्य करता है, MoSPI के अंतर्गत या MoSPI के अंडर कार्य करता है NSO। तो इसी की संस्था है, इसी ने बनाया है इन दोनों का मर्ज करके। तो पूछा जा सकता है क्वेश्चन, NSO किसका विलयीकरण के द्वारा बना है, CSO और NSSO के। अब बात करते हैं भारतीय सांख्यिकी प्रणाली कब स्टार्ट होती है। तो भारतीय सांख्यिकी प्रणाली के बारे में देख लेते हैं। अब भारतीय सांख्यिकी प्रणाली की बात करते हैं। भारत सरकार द्वारा 2000 में, भारत सरकार द्वारा 2000 में भारतीय सांख्यिकी समिति का गठन किया गया। सांख्यिकी समिति, भारतीय सांख्यिकी समिति का गठन 2000 में। इसके अध्यक्ष बनाए इन्होंने, इस समिति का अध्यक्ष बनाया सी रंगराजन को। तो सी रंगराजन की अध्यक्षता में भारतीय सांख्यिकी समिति का गठन 2000 में किया। किसने किया? भारत सरकार ने। गठन क्यों किया? इसका गठन इसकी संस्तुति करना था कि जो जितने भी ये सांख्यिकी चल रहे हैं, सांख्यिकी आंकड़े हैं और जितनी प्रणाली या सिस्टम चल रहा है उसकी परीक्षण कर कर, उसका ऑब्जर्वेशन कर कर इन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करनी थी। तो इनके द्वारा जो रिपोर्ट दी गई वो रिपोर्ट देते हैं 2005 में। इस रिपोर्ट के आधार पर 2005 में जब रिपोर्ट दी इन्होंने, इस रिपोर्ट के आधार पर जुलाई 2006 में एक आयोग का गठन किया जाता है। उस आयोग का नाम रखा है इन्होंने राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग। तो आपसे पूछे क्वेश्चन, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग का गठन कब हुआ? तो जुलाई 2006 में हुआ। राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग का गठन किस समिति की सिफारिश पर हुआ? तो वो थी भारतीय सांख्यिकी समिति। उसके अध्यक्ष कौन थे? सी रंगराजन। तो आप इंपोर्टेंट फैक्ट्स इसको ध्यान रखेंगे। रिपोर्ट कब दी सी रंगराजन ने? 2005 में। तो ये प्रणाली थी जिसके द्वारा इसका जो है गठन किया गया। तो समिति पता लग गया आपको, सी रंगराजन, वर्ष 2000, जुलाई 2006। संरचना, इस संरचना में इसका एक अध्यक्ष होगा। यदि इसकी स्ट्रक्चर की बात करें, सांख्यिकी आयोग में एक तो अध्यक्ष होगा प्लस 4 अन्य व्यक्ति होंगे, 4 अन्य व्यक्ति होंगे, यानी कि टोटल कुल मिला के कितने सदस्य आयोग है? 5 सदस्य आयोग है। इसका भी आप ध्यान रखेंगे। अब बात करेंगे आर्थिक गणना की कब से स्टार्ट होती है और कौन कराता है आर्थिक गणना। अब देखते हैं आर्थिक गणना के बारे में।
आर्थिक गणना करता कौन है? देखो, पहली बार आर्थिक गणना 1977 में की गई थी। कब की गई? 1977 में। आप इसको डाटा को ध्यान रखेंगे। दूसरी की गई 1980 में, तीसरी की गई 1990 में, फिर उसके बाद चौथी हुई 1998 में, उसके बाद पांचवी हुई 2005 में, और छठी हुई 2013 में, और फिलहाल जो सातवीं है वो 2019 की है, जो 19 जुलाई 2019 में त्रिपुरा से स्टार्ट हुई, त्रिपुरा राज्य से स्टार्ट हुई। ठीक है, त्रिपुरा राज्य से। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ये कोविड के चलते बीच में जो है पोस्टपोन्ड भी हो गई थी, लेकिन ये कंटिन्यू है फिलहाल। इसको आप ध्यान रखेंगे, स्टार्टिंग 2019 से। तो अब तक कितनी आर्थिक जनगणना हो गई? 7 हो गई, सातवीं चल रही है या हो गई मान सकते हैं आप, 2019 में है। तो 77, 80, 90, 98, 5, 13, तो इसको सीरियल वाइज रखेंगे। अब आर्थिक जनगणना करता कौन है? देखो, राष्ट्रीय आय की जनगणना पढ़ी आपने, राष्ट्रीय आय की गणना किसने की? तो वो बताया मैंने NSO, national statistics office. ठीक। और आर्थिक गणना की बात करें हम, आर्थिक गणना कौन कर रहा है? CSO, central statistics office. लेकिन दोनों के दोनों किस मंत्रालय के अंतर्गत आते हैं? MoSPI के। किसके अंतर्गत आते हैं? MoSPI के। तो MoSPI के अंतर्गत CSO किसको गणना कर रहा है? आर्थिक गणना कर रहा है। और MoSPI के अंतर्गत यानी किसके अंडर काम कर रहा है? NSO। तो ये किसकी गणना करता है? राष्ट्रीय आय की। तो I hope ये चीजें कॉन्सेप्ट आपको कवर हो गया होगा। अभी हमारा माप विधि का ये पॉइंट रह रहा था, स्थिर कीमत पर और चालू कीमत पर। देखो, राष्ट्रीय आय की माप के लिए एक आधार वर्ष सेट किया जाता है, आधार वर्ष सेट किया जाता है। जैसे दादा भाई नौरोजी ने कौन सा किया था? 1867 और 68 का। उसी आधार पर भारत सरकार ने भी आधार वर्ष सेट किया है। भारत सरकार ने कौन सा आधार वर्ष सेट किया है? 2017 और 18 का, जिसके आधार पर हम राष्ट्रीय आय की गणना करते हैं। यदि हम स्थिर कीमत पर कर रहे हैं, यानी कीमत स्थिर कर दी हमने, तो आधार वर्ष हमारा हम क्या करेंगे, जो वर्तमान हमारी राष्ट्रीय आय होगी, वर्तमान राष्ट्रीय आय होगी, उस राष्ट्रीय आय की तुलना हम किससे करेंगे? आधार वर्ष से, क्योंकि ये आधार वर्ष फिक्स कर रखा है, फिलहाल फिक्स है। इससे पहला आधार वर्ष 2011 और 12 का था। तो अब ध्यान रखेंगे भारत सरकार का आधार वर्ष कौन सा है? 17 और 18 का है, जिसपे हम स्थिर कीमत पर यदि हमें राष्ट्रीय आय की माप करनी है तो हम क्या करते हैं, वर्तमान राष्ट्रीय आय की तुलना आधार वर्ष वाली राष्ट्रीय आय से कर देते हैं। यदि चालू कीमत पर करनी है, चालू कीमत पर क्या होगा, वर्तमान राष्ट्रीय आय की तुलना जो पिछले साल की राष्ट्रीय आय होगी, पिछले साल की राष्ट्रीय आय से हम कर देंगे, नेशनल इनकम से कर देंगे पिछले साल की। तो ये दोनों में आपको समझ में आया ना, माप विधि क्या होगी, स्थिर कीमत पर और चालू कीमत पर। सटीक जो है, सटीक जानकारी या सटीक डाटा राष्ट्रीय आय का हमें किस पर मिलता है, तो सटीक राष्ट्रीय डाटा हमें किस पर मिलेगा, राष्ट्रीय आय का डाटा वो मिलेगा डेटा हमें स्थिर कीमत पर। चालू कीमत पर भी नहीं मिलेगा, स्थिर कीमत पर मिला, क्योंकि वो फिक्स है, उस फिक्स पर हमें फिक्स डाटा कवर होता है स्थिर कीमत पर। एक टर्म अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है, हिंदू वृद्धि दर का संबंध किससे है, ये कैसे डेवलप हुई, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। हिंदू वृद्धि दर, आपने देखा होगा कि जो हिंदू 1950 पहले से 1950 से लगभग 1980 के दशक तक हिंदू की स्थिति ये रही है कि वो भाग्य पर ज्यादा डिपेंड था कि जो भाग्य में होगा मिल जाएगा, ऐसा करके हिंदुओं में प्रोग्रेस चल रही थी। लेकिन उसके अकॉर्डिंग अन्य देश जो है भारत से आगे जा रहे थे। क्यों? क्योंकि वे उदारीकरण वैश्वीकरण की नीति को अपनाना शुरू कर रहे थे। जबकि भारत कब अपनाता है? 1991 में आकर अपनाता है, जो LPG औद्योगिक नीति थी मनमोहन सिंह जी द्वारा लाई गई थी। उसी के मद्देनजर भारत 1950 से 1980 तक भाग्य निर्भर पर जी रहा था, जिसकी वजह से हिंदुओं की वृद्धि या विकास नहीं हो रहा था। तो हिंदू वृद्धि दर विकास नहीं है, इसका विपरीत है। ये एक व्यंग किया है भारत के जो अर्थशास्त्री है राजकृष्णा, प्रोफेसर राजकृष्णा द्वारा एक व्यंग्यात्मक शब्द है, व्यंग्यात्मक शब्द है। कैसा शब्द है? एक व्यंग्यात्मक शब्द है हिंदू वृद्धि दर, जिसका संबंध किससे है? जीडीपी से, क्योंकि उस दौरान भारत की जीडीपी गिर रही थी। क्या हो रहा था? 1950 से 1980 के दौरान भारत की जीडीपी डाउन हो रही थी। तो डायरेक्ट पूछे यदि हिंदू वृद्धि दर का संबंध जीडीपी से है, यह शब्द या व्यंग्यात्मक शब्द किसने दिया? राजकृष्णा ने दिया। ये प्रोफेसर या अर्थशास्त्री है भारत के अर्थशास्त्री, भारत के अर्थशास्त्री प्रोफेसर राजकृष्णा। कब दिया गया? 1950 से 1980 की भारत यानी कि भारत में हिंदुओं की स्थिति को देखते हुए ये शब्द दिया गया था। I hope ये डाटा आपको समझ में आया होगा और ये पॉइंट्स महत्वपूर्ण फैक्ट्स आपने कवर किए होंगे। फिर मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।